कि आपको पता है कि square wave inverter और sign wave inverter में से कौन सा inverter सबसे अच्छा होता है बात करेंगे इस वीडियो में इस वीडियो को एंड तक देखिए नहे है तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजे और बेल आइकन को प्रेस कर दीजे क्योंकि हमारी आने बाले नेवडिक नोटिफिक आपको सबसे पहले मिले तो चलिए शुरू करते हैं कि square wave inverters are usually used to support motors alone ओकी जो square wave inverters है वो used ज्यादातर होते हैं जो motors होते हैं उसमें यूस होते हैं मतलब कोई heavy motor use हो रहा है pump हो रहा है और कुछ भी heavy motor जो ज्यादा HP का हो यूस हो रहा है तो उसमें square wave inverter ज्यादा यूस होता है लेकिन जो sign wave inverters हैं वो used to support household appliances ओके household appliances जो है उसमें यूस होता है जैसे रिप्रिजेटर्स ओवन्स कॉम्पूटर्स लैप्टॉप्स ओके और भी बहुत चारे चीज़स हैं टेलिविजन फैन्स ओके इसमें क्या होता है sign wave inverter यूस होता है क्योंकि जो sign wave inverter ओ ये सब चीज़ को क्या करता है household appliances को लुक्षान नहीं पहुंचाता ओके क्योंकि इस current का frequency जो है वो सेम होता है actual currency square wave inverters are less reliable and also unsafe to use जो square wave inverters है वो reliable इतना नहीं होता जल्दी खराप हो जाता है और unsafe to use है क्योंकि आपके household का एप्लाइंस जो है उसको भी खराप कर सकता है but sign inverters are highly safe to use लेकिन जो sign wave inverters है वो बहुत ज़्यादा safe है for use के लिए ओगे use के लिए भी safe है और आपके जो household का एप्लाइंस है उनके लिए भी बहुत safe to use है तो इस वीडियो में इतना ही इस चानल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजेगा थेंक्यू